हेलो स्टूडेंट्स, यदि आप बिहार बोर्ड के मैट्रिक एग्जामिनेशन में सम्मिलित होने जा रहे हैं या किसी अन्य हिंदी माध्यम के बोर्ड में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें ताकि कोई भी ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन गलत ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन वन, किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? ऑप्शन ए है समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन टू, दर्पण की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध है? ऑप्शन ए है F is equal to R, option B F is equal to R by two, option C F is equal to two R, option D F is equal to three by two R. Question three, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन फोर, प्रकाश की किरणें गमन करती है। ऑप्शन ए सीधी रेखा में, ऑप्शन बी टेढ़ी रेखा में, ऑप्शन सी किसी भी दिशा में, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन फाइव, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। ऑप्शन ए वास्तविक, ऑप्शन बी काल्पनिक, ऑप्शन सी ए एवं बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं। क्वेश्चन सिक्स, सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। ऑप्शन ए उत्तल, ऑप्शन बी अवतल, ऑप्शन सी समतल, ऑप्शन डी उत्तल और अवतल। क्वेश्चन सेवन, साइड मिरर के रूप में कौन प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए उत्तल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी अवतल लेंस, ऑप्शन डी उत्तल लेंस। क्वेश्चन एट, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। क्वेश्चन नाइन, यदि एक किरण अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित हो तो परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगा? ऑप्शन ए फोकस से, ऑप्शन बी वक्रता केंद्र से, ऑप्शन सी ध्रुव से, ऑप्शन डी इनमें किसी से नहीं। क्वेश्चन टेन, वक्रता त्रिज्या एक मीटर के अवतल दर्पण की फोकस दूरी होगी। ऑप्शन ए पचास एम एम, ऑप्शन बी पचास सी एम, ऑप्शन सी पचास एम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन इलेवन, जिन वस्तुओं से स्वयं प्रकाश उत्सर्जित होते हैं उन्हें कहते हैं। ऑप्शन ए प्रदीप्त वस्तु, ऑप्शन बी अदीप्त वस्तु, ऑप्शन सी आत्मदीप्त वस्तु, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन ट्वेल्व, गोलीय दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन एम निम्न में से कौन है? Option A M minus V बटा U, option B M is equal to minus V बटा U, option C M is equal to U बटा V, option D M is equal to minus U बटा भी।
क्वेश्चन थर्टीन, निम्न में से किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गोलीय दर्पण के परावर्तन पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। ऑप्शन ए मुख्य फोकस, ऑप्शन बी वक्रता त्रिज्या, ऑप्शन सी प्रधान अक्ष, ऑप्शन डी गोलीय दर्पण का द्वारक। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों का पश्च दृश्य दर्पणों के रूप में किया जाता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर एटीन, एक प्रयोग में अवतल दर्पण द्वारा किसी बिंब का प्रतिबिंब एक पर्दे पर प्राप्त किया जाता है। दर्पण की फोकस दूरी को निर्धारित करने के लिए प्रयोगकर्ता को मापने की जरूरत है। ऑप्शन ए दर्पण तथा पर्दा के बीच की दूरी को, ऑप्शन बी दर्पण तथा बिंब के बीच की दूरी को, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नाइनटीन, सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त होता है? ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गोलीय दर्पण के परावर्तन पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। ऑप्शन ए मुख्य फोकस, ऑप्शन बी वक्रता त्रिज्या, ऑप्शन सी प्रधान अक्ष, ऑप्शन डी गोलीय दर्पण का द्वारक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर है? ऑप्शन ए आठ C M, option B minus आठ सी एम, ऑप्शन सी सोलह C M, option D minus सोलह C M. Question number twenty two, यदि किसी बिंब का प्रतिबिंब का आवर्धन ऋणात्मक है तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी?
ऑप्शन ए वास्तविक और उल्टा, ऑप्शन बी वास्तविक और सीधा, ऑप्शन सी आभासी और सीधा, ऑप्शन डी आभासी और उल्टा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ऐसे पदार्थ जिनसे होकर आपतित प्रकाश का एक छोटा सा भाग ही पार कर पाता है कहे जाते हैं। ऑप्शन ए पारदर्शी, ऑप्शन बी अपारदर्शी, ऑप्शन सी पारभासी, option D dark paper. Question number twenty four, दो समांतर समतल दर्पणों के बीच रखी गई वस्तु के सिद्धांततः कितने प्रतिबिंब बन सकते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी अनंत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, दर्पण सूत्र होता है। Option A one by V plus one by U equal to one by F, option B one by V minus one by U equal to one by F, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स, ये थे भौतिकी के प्रथम पाठ प्रकाश का परावर्तन से मैट्रिक के एग्जामिनेशन में अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो में इन सभी प्रश्नों का उत्तर भी आपको प्राप्त हो जाएगा। धन्यवाद।